दोस्तों, आज हम बात करेंगे देवी दुर्गा के दूसरे स्वरूप मां ब्रह्मचारिणी के बारे में कि कैसे हम maa brahmacharini को प्रसन्न कर सकते हैं और इनकी पूजा करते समय आपको किस रंग की कपड़ा पहननी चाहिए और माता को कौन सा फूल पसंद है। और साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि maa brahmacharini को किस चीज़ का भोग लगानी चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको maa brahmacharini की पूजा की संपूर्ण जानकारी देंगे। साथ में ब्रह्मचारिणी माँ की कथा भी मैं आपको बताऊंगी। तो जय भोलेनाथ दोस्तों, मैं मंजू कुमार आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल Shiv Parivaar में दिल से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ अवश्य लिखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे नई वीडियो ताकि मेरे नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, maa brahmacharini देवी दुर्गा के दूसरे स्वरूप हैं। इनका पूजा नवरात्रि के दूसरे दिन की जाती है। ब्रह्म का अर्थ है तपस्या और चारणी का अर्थ होता है आचरण करने वाली, यानी तप का आचरण करने वाली maa brahmacharini. इनके एक हाथ में कमल है और दूसरे यानी दाहिने हाथ में जाप करने के लिए माला है। इन्हें साक्षात ब्रह्म का रूप माना जाता है। इनके पूजा से आपको कृपा और भक्ति की प्राप्ति होती है। देवी ब्रह्मचारिणी माँ पार्वती के जीवन का वो समय थी जब माँ पार्वती शिवजी को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या करती थी। तपस्या के प्रथम चरण में उन्होंने फल का सेवन किया, दूसरे में बेलपत्र का और लास्ट में उन्होंने बिल्कुल निराहार व्रत रख के तप की। भगवान शिव को प्रसन्न किया माँ पार्वती ने। दोस्तों, maa brahmacharini की पूजा से तप, त्याग, सदाचार और संयम की वृद्धि होती है। माँ के इस स्वरूप की आराधना करने से सर्वत्र सिद्धि और विजय की प्राप्ति होती है और सभी विघ्न बाधा की नाश होती है। इनकी पूजा करते वक्त आप ग्रीन कलर का यानी हरा रंग का कपड़ा पहने तो माँ बहुत खुश होती हैं। दूसरे दिन प्रातः स्नान आदि करके इनकी पूजा आराधना करें। माँ को सेवंती का फूल बहुत प्रिय है तो आप सेवंती यानी गुलदाउदी का फूल अर्पित करें। रोली, सिंदूर, अक्षत माँ को चढ़ाएं, धूप दीप चढ़ाएं और प्रसाद में चीनी या मिश्री का भोग लगाएं। फिर पान, सुपारी, लौंग, पांच तरह का कोई भी फल माँ को चढ़ाएं। ऐसा करने से माँ आपको लंबी उम्र का वरदान देती हैं। और माँ का मंत्र है, या देवी सर्वभूतेषु maa brahmacharini रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै।
नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः। तो इस मंत्र का आप कम से कम 108 बार जाप करें, प्रेम पूर्वक माँ की आरती करें। इस दिन ब्राह्मणों को चीनी का दान करना बहुत शुभ माना जाता है। फिर माँ से अपनी मनोकामना बोलिए। लास्ट में क्षमा याचना भी माँ से मांगिए कि हे माँ, पूजा पाठ में हमसे अगर कोई भूल चूक हो गई होगी तो नादान बच्चा समझ के या बच्ची समझकर मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं आपकी ही संतान हूँ, तो आप मेरी हर अपराध को क्षमा कीजिएगा। maa brahmacharini की पूजा पाठ करने से जीवन में आपकी बहुत सारी खुशियाँ आती हैं और मन आपका खुश रहता है। तो एक बार आप मेरे साथ बोलिए जय मां ब्रह्मचारिणी। धन्यवाद।